हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों आज हम class 12th के बायोलॉजी के महत्वपूर्ण Subjective Questions के बारे में डिस्कस करेंगे जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो इस सीरीज में मात्र 80 क्वेश्चन शामिल रहेंगे, जिनमें से प्रत्येक प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे और उनमें से 20 प्रश्न उत्तर ऐसे रहेंगे जो हमारे बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं। दोस्तों तो आप बस सीधा से इन क्वेश्चंस को याद कर लीजिएगा और बोर्ड एग्जाम देने जाएंगे तो सेम टू सेम यहीं से क्वेश्चन लड़ने वाले हैं। तो चलिए हम लोग बारी बारी से देखते हैं प्रश्न को। और यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न की बहुभ्रूणता से आप क्या समझते हैं, आपको याद भी हुआ होगा पहले से आप सेशन देखते होंगे तो, तो उसी में से ये सभी क्वेश्चन 80 महत्वपूर्ण शामिल किया गया है। तो यहाँ पे बहुभ्रूणता से आप क्या समझते हैं, इसे हम लोग आसानी से समझेंगे कि एक बीज में एक से अधिक भ्रूणों का पाया जाना उस बीज का बहुभ्रूणता कहलाता है। बिल्कुल ही आसानी से समझते हुए चलेंगे कि एक बीज में एक से अधिक भ्रूणों का पाया जाना उस बीज का बहुभ्रूणता कहलाता है। और यहाँ पे प्रश्न कि आरोपण किसे कहते हैं और यह क्रिया कब प्रारंभ होती है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि आरोपण आखिर किसे कहते हैं। तो मानव स्त्री में ब्लास्टोसिस्ट के गर्भाशय स्तर में अंतः स्थापित होने की क्रिया को आरोपण कहते हैं और यह जो क्रिया है निषेचन के 7 दिनों बाद संपन्न होता है। तो यहाँ पे एक बार और इसे रिकॉल करने का प्रयास करेंगे कि मानव स्त्री में ब्लास्टोसिस्ट के गर्भाशय स्तर में अंतः स्थापित होने की क्रिया को आरोपण कहते हैं और यह क्रिया निषेचन के 7 दिनों के बाद होता है। बिल्कुल ही आसानी से समझते हुए चलेंगे। अगर इन प्रश्नों को याद कर लेते हैं दोस्तों आज के डेट में ही तो बहुत ही महत्वपूर्ण है होगा आपके लिए, क्योंकि बोर्ड एग्जाम बहुत ही नज़दीक है। और उत्परिवर्तन को परिभाषित करें तो जीन संरचना में वह परिवर्तन जिसके कारण उस जीन द्वारा अभिव्यक्त होने वाले लक्षण परिवर्तित हो उत्परिवर्तन कहलाता है। एक बार में भी आपको याद हो हुआ होगा कि जीन संरचना में वह परिवर्तन जिस कारण उस जीन द्वारा अभिव्यक्त होने वाले लक्षण परिवर्तित हो उत्परिवर्तन कहलाता है। बिल्कुल यहाँ साइंस समझते हुए चलेंगे। और यहाँ प्रश्न है बहुगुणिता को परिभाषित करें। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि बहुगुणिता क्या है। तो जीवों में गुणसूत्र समुच्चय की संख्या जब 2 से अधिक होती है तो वह जीव बहुगुणित तथा उसका गुण बहुगुणिता कहलाता है। आपको एक बार में भी याद हुआ होगा कि जीवों में गुणसूत्र समुच्चय की संख्या जब 2 से अधिक होती है तो वह जीव बहुगुणित तथा गुण बहुगुणिता कहलाता है। बिल्कुल यहाँ साइंस समझते हुए चलेंगे। और यहाँ प्रश्न है कि बहुअलील क्या है, तो ये ऑब्जेक्टिव में आता है। बहुअलील में ए बी ओ रक्त समूह जो होता है ये बहुअलील के उदाहरण होते हैं, याद रखिएगा। तो किसी जीन का 3 या उससे अधिक एलील हो का पाया जाना ही बहु एलील कहलाता है। तो किसी जीन का 3 या 3 से अधिक एलील हो तो उसे ही बहु एलील कहते हैं। और ए बी ओ रक्त समूह का जीन ये बहु अलील का खतरनाक उदाहरण होता है, याद रखिएगा ऑब्जेक्टिव के लिए। और यहाँ पे प्रश्न है कि एलर्जी क्या है, इसके लक्षणों को लिखे। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि एलर्जी आखिर होता क्या है और इसके लक्षण क्या-क्या होते हैं। तो कभी-कभी हमारी त्वचा में विभिन्न प्रकार की प्रक्रियाएं होती रहती है और जैसे पूरे शरीर की त्वचा का रंग लाल हो जाना, विशेष प्रकार के भोजन, धूलकण आदि के असंक्राम्य प्रतिक्रिया जब त्वचा पर हो तो उसे एलर्जी कहते हैं। एलर्जी दुर्बल एक एंटीजेंस के कारण होते हैं, याद रखिएगा आप। हमारे बोर्ड एग्जाम में कहा जाता है कि परीक्षार्थी अपने ही शब्द में उत्तर दे, तो वहीं यहाँ पे अपने ही शब्द में उत्तर दिया गया है बहुत ही आसानी से कि कभी-कभी हमारी त्वचा में विभिन्न प्रकार की प्रक्रियाएं होती रहती है, ठीक, जैसे पूरे शरीर की त्वचा का रंग लाल हो जाना, विशेष प्रकार के भोजन, धूलकण आदि के असंक्राम्य प्रतिक्रिया जब त्वचा पर हो तो उसे ही एलर्जी कहते हैं। एलर्जी दुर्बल एक एंटीजेंस के कारण होते हैं, याद रखें। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, और ये जो देख रहे हैं प्रश्न को, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि सहभोजिता से आप क्या समझते हैं। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण लिया गया है, इन्हीं क्वेश्चंस में से ही आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं हंड्रेड परसेंट दोस्तों। आप जब, जब एग्जाम देकर आइएगा और मिलाइएगा तो यहीं से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट लड़ने वाले हैं। सहभोजिता से आप क्या समझते हैं? तो ऐसे पारस्परिक क्रिया जिनमें एक जाति को लाभ होता है और दूसरे जाति को नहीं लाभ होता है और न ही उसे हानि होता है, तो उसी को ही सहभोजिता कहते हैं। यानी कहने का अर्थ है दोस्तों कि ऐसी पारस्परिक क्रिया जिनमें एक जाति को लाभ होता है तथा दूसरे जाति को न लाभ होता है और न ही हानि होता है, तो उसी को ही सहभोजिता कहते हैं। जैसे आर्किड का आम के वृक्ष पर उगना। दोस्तों आप देखते होंगे कि कोई पदार्थ ऐसे होते हैं जो हमारे आमों पर वह अपने आप ही उग जाते हैं, तो उसी को ही यहाँ पे सहभोजिता के नाम से जाना जाता है। और यहाँ प्रश्न है कि लिंग क्या है? तो जंतुओं में नर तथा मादा जनन अंग पाए जाते हैं और जंतुओं में जनन अंग ही लिंग कहलाता है। दोस्तों बिल्कुल यहाँ आसानी समझते हुए चलेंगे कि जंतुओं में नर तथा मादा जनन अंग पाए जाते हैं और जंतुओं में जनन अंग को ही लिंग कहते हैं। और यहाँ प्रश्न कि आभासी फल क्या है? तो अंडाशय को छोड़कर पुष्प के अन्य सहायक भागों से विकसित होने वाले फल को ही कूट फल या आभासी फल कहते हैं। एक बार इसे रिकॉल कर लेते हैं कि अंडाशय को छोड़कर पुष्प के अन्य सहायक भागों से विकसित होने वाले फल को ही कूट फल या आभासी फल कहते हैं। जैसे नाशपाती हो, हो जाएगा। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है कि आभासी फल कौन सा है, तो नाशपाती हो जाएगा इसका आंसर। और यहाँ प्रश्न है और यहाँ पे दसवां प्रश्न को देखेंगे कि पैलिंड्रोम्स क्या होता है, ठीक, तो यह डीएनए या आरएनए सीक्वेंस बताता है, ठीक, इसमें उपस्थित न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस दोनों तरफ से एक होता है। ये सभी दो नंबर वाले प्रश्न है दोस्तों। तो डी यह डीएनए या आरएनए सीक्वेंस बताता है, इसमें उपस्थित न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस दोनों तरफ से एक होता है। बिल्कुल यहाँ साइंस समझते हुए चलेंगे। और यहाँ प्रश्न है कि क्लोनिंग संवाहक क्या है, तो यह डीएनए का एक छोटा टुकड़ा होता है जो दूसरे जीवों में क्लोनिंग के लिए प्रवेश कराया जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि क्लोनिंग संवाहक क्या है, तो यह डीएनए का एक छोटा टुकड़ा होता है जो दूसरे जीवों में क्लोनिंग के लिए प्रवेश कराया जाता है। और यहाँ प्रश्न है कि आहार श्रृंखला तथा आहार जाल में विभेद अंतर स्पष्ट करें, यानी कि विभेद करें। तो आहार श्रृंखला में सबसे पहले देखेंगे कि आहार श्रृंखला आहारबद्ध तरीके से एक पक्षीय दिशा में व्यवस्थित वैसे जीवों का समूह है जिसमें एक जीव श्रृंखला में अपने अपने से नीचे स्थित जीवों को रखता है तथा स्वयं उसी श्रृंखला में अपने से ऊपर स्थित जीवों द्वारा खा खाया जाता है। एक बार मैं समझने का प्रयास करेंगे करेंगे आहार श्रृंखला। आहार श्रृंखला आहारबद्ध तरीके से एक पक्षीय दिशा में व्यवस्थित वैसे जीवों का समूह है जिसमें एक जीव श्रृंखला में अपने से नीचे स्थित जीवों को रखता है, ठीक, तथा स्वयं उसी श्रृंखला में अपने से ऊपर स्थित जीवों द्वारा खा लिया जाता है। और यहाँ प्रश्न की आहार जाल क्या होता है, यहाँ पे दो देखने का देखने को मिला था कि आहार श्रृंखला और आहार जाल में विभेद अंतर। तो यहाँ पे आहार जाल को देखेंगे कि पारिस्थितिकी तंत्र में एक एक साथ कई आहार श्रृंखलाएं मिलकर एक जाल सा बनाती है और आहार श्रृंखलाओं के इस जाल को आहार जाल कहते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में एक साथ कई आहार श्रृंखलाएं मिलकर एक जाल सा बनाती है, आहार आहार श्रृंखला के इस जाल को ही आहार जाल कहते हैं दोस्तों। बिल्कुल ही आसानी से समझते हुए चलेंगे। और यहाँ प्रश्न है कि जीव द्रव्य संवर्धन क्या होता है, तो इसे भी हम लोग आसानी से समझ समझेंगे कि यह एक ऐसी विधि है जिसके द्वारा पौधों के कोशिका कोशिका के कोशिका भित्ति को अलग कर जीव द्रव्य को निकाल लिया जाता है तथा कल्चर मीडिया का उपयोग कर जीव द्रव्य संवर्धन किया जाता है। एक बार में समझने का प्रयास करेंगे कि यह एक ऐसी विधि है जिसके द्वारा पौधों के कोशिका के कोशिका भित्ति को अलग कर जीव द्रव्य को निकाल लिया जाता है तथा कल्चर मीडिया का उपयोग कर जीव द्रव्य संवर्धन किया जाता है। और यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न है कि पीड़क प्रतिरोधी पौधे पर संक्षिप्त टिप्पणी दे। तो कुछ पौधे कुछ पौधों में पीड़कों से बचने के लिए आंतरिक क्षमता होती है, ऐसे पौधे पीड़क प्रतिरोधी पौधे कहलाते हैं। जैसे गेहूं में धान्यर्पण मृग तथा कपास में जयसीर्ण हो जाएगा। तो यहाँ पे अपने ही शब्द में आंसर दिया गया है कि कुछ पौधों में पीड़कों से बचने के लिए आंतरिक क्षमता होती है, तो ऐसे पौधे पीड़क प्रतिरोधी पौधे कहलाते हैं। जैसे गेहूं में धान्यार्पण मृग तथा कपास में जयसीर्ण हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं प्रश्न को कि परजीवी जंतुओं के हानिकारक कुप्रभाव का वर्णन करें। तो परजीवी जंतुओं के कारण जेनेटिक कंटामिनेशन होगा और इसके आने से प्राकृतिक जंतुओं के अस्तित्व खत्म होने का डर भी है, डर है तथा वातावरण पर भी इसका असर पड़ता है। और यहाँ पे आप एक बार और रिकॉल करने का प्रयास करेंगे कि परजीवी जंतुओं के कारण जेनेटिक कंटामिनेशन होगा, इसके आने से प्राकृतिक जंतुओं के अस्तित्व खत्म होने का डर है तथा वातावरण पर भी असर पड़ता है। और यहाँ पे अलैंगिक तथा लैंगिक जनन में साधारण अंतर स्पष्ट करें। तो अलैंगिक जनन में क्या होता है कि जीवों में प्रजनन की वह विधि जिसमें एक जनक से नई व्यक्ति का जन्म होता है अलैंगिक जनन कहलाता है। और यह द्विविभाजन, बहुविभाजन, खंडीभक्त या पुनरुद्भवन विधि से संपन्न होता है। तो जीवों में प्रजनन की वह विधि जिसमें एक जनक से नई व्यक्ति का जन्म होता है अलैंगिक जनन कहलाता है। और यह द्विविभाजन बहुविभाजन विधि से संपन्न होता है, याद रखिएगा। और लैंगिक जनन में क्या होता है कि लैंगिक जनन में विपरीत लिंग वाले जीवों द्वारा नर मादा युग्मक बनाए जाते हैं और नर तथा मादा युग्मक के संलग्न से जाइगोट बनता है जो विकसित होकर जीवन का निर्माण करता है। यानी कि विपरीत लक्षण वाले, जैसे पुरुष हो जाएगा या स्त्री मिलकर दोनों प्रक्रिया करेंगे तो जाइगोट का निर्माण होगा, तो उसी में ही, उसी से ही नए जीवन का निर्माण होगा लैंगिक जनन में, जैसे मनुष्य हो, हो जाएगा इसका आंसर जैसे में हो जाएगा। तो लैंगिक जनन में विपरीत लिंग वाले जीवों द्वारा नर मादा युग्मक बनाए जाते हैं और नर तथा मादा युग्मक के संलग्न से जाइगोट बनता है जो विकसित होकर जीवन का निर्माण करता है। और यहाँ पे प्रश्न है कि धुआं क्या है, तो बिल्कुल यहाँ साइंस समझेंगे कि घरेलू ईंधन के अपूर्ण एवं औद्योगिक संयंत्रों से धुआं वायुमंडल में मुक्त होता है और धुआं में ठोस एवं तरल दोनों प्रकार के छोटे-छोटे कण होते हैं और ये पौधे एवं मनुष्य को विभिन्न प्रकार के नुकसान पहुंचाते हैं। तो वहीं धुआं यहाँ पे इसके बारे में लिखा गया कि घरेलू ईंधन के अपूर्ण एवं एवं औद्योगिक संयंत्रों से धुआं वायुमंडल में मुक्त होता है और धुआं में ठोस एवं तरल दोनों प्रकार के छोटे-छोटे कण उपस्थित होते हैं और ये पौधे एवं मनुष्य को विभिन्न प्रकार के नुकसान पहुंचाते हैं। और यहाँ पे बीओडी क्या होता है, तो बीओडी को समझेंगे आसानी से कि सूक्ष्मजीवों द्वारा कार्बनिक पदार्थों के अपघटन के लिए आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा बीओडी कहलाता है। और वाहित जल में कार्बनिक पदार्थ एवं जैव प्रदूषण अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, जिसके कारण बीओडी बढ़ जाता है। एक बार में समझने का प्रयास करेंगे कि सूक्ष्मजीवों द्वारा कार्बनिक पदार्थों के अपघटन के लिए आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा बीओडी कहलाता है और वाहित जल जल में कार्बनिक पदार्थ एवं जैव प्रदूषण अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, जिसके कारण बीओडी बढ़ जाता है। और यहाँ पे उर्न यानी कि फ्लॉक्स क्या होता है, तो उर्न के बारे में हम जानेंगे कि जल में कुछ सस में डेड कण या क्ले होते हैं जो उर्न के रूप में जाने जाते हैं। ये सभी दो नंबर वाले प्रश्न है दोस्तों। तो जल में कुछ सस में डेड कण या क्ले होते हैं जो उर्न के रूप में जाने जाते हैं। और यहाँ पे प्रारंभ कूट या समापन कूट के बारे में लिखना है तो प्रारंभ कूट को सबसे पहले देखेंगे कि वैसे कोडन जो पॉलीपेप्टाइड चेन बनाने की प्रक्रिया शुरू करते हैं प्रारंभ कूट कहलाते हैं, जैसे ए यू जी हो जाएगा और जी यू जी बैक्टीरिया हो जाएगा। तो वैसे कोडन जो पॉलीपेप्टाइड चेन बनाने की प्रक्रिया शुरू करते हैं प्रारंभ कूट कहलाते हैं। और समापन कूट में क्या होता है कि double U double A U A G तथा यू जी ए तीन कोडोन ऐसे होते हैं जो पॉलीपेप्टाइड चेन के समापन कूट का संकेत देते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार से दोस्तों इस सेशन को यहीं पे खत्म करते हैं। चार दिन में यानी कि अस्सी क्वेश्चंस को इस प्रकार से देख लेंगे बहुत ही आसानी से। अगर इन क्वेश्चंस को याद कर लेते हैं तो बोर्ड एग्जाम में इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई उम्मीद के साथ। तो आज की इतना ही, थैंक यू.